मैं अनीता शर्मा स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। आज हम बताने वाले हैं कुछ इस तरह का thalposh कैसे बनाते हैं।
करते हैं। ये ढाई एम एम का मैंने क्रोशिया लिया है और ये धागा तो शुरू करते हैं। ये धागा हमने ऐसे लिया, इस तरह से घुमाया और ये पीछे की तरफ ले गए। अब ये क्रोशिया हमने नीचे से निकाला और पीछे वाला धागा आगे ले लिया और इस तरह से हमारी ये मैजिक रिंग बन जाएगी। अब हम इसको इसमें लॉक कर देते हैं। अब हम चार की चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार, चार की चेन बनाई और ये इसके साथ हम डबल क्रोशिया करेंगे। इस तरह से दो में से निकाला और ये फिर दो में से निकाला। अब हम एक की चेन लेंगे इस तरह से और फिर डबल क्रोशिया करेंगे। दो में से निकाला और फिर दो में से निकाला। इस तरह से हम बारह डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक चैन हो जाएगी हमारी और ग्यारह ये बनाएंगे हम। तो ये बारह की रो पूरी तैयार करते हैं। ये हमारे चैन के साथ बारह क्रोशिया हो गए और ये जो मैजिक रिंग का एक्स्ट्रा धागा है इसे हम खींच देंगे इस तरह से, पूरा खींच देंगे इस तरह से। अब हम इसको लॉक करेंगे। तो लॉक करने के लिए ये जो हमारी चेन है इसमें हम लॉक करेंगे इस तरह से और ये इस तरह से हम निकाल देंगे। तो ये हमारा इस तरह से दिखेगा। अब हम आगे स्टार्ट करते हैं। तो ये हम तीन की चेन बनाएंगे, एक दो तीन। अब हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये धागा घुमाया और इसी में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से और एक की चेन लेंगे। अब ये नेक्स्ट में बनाएंगे हम। दूसरी बार भी इसी में लेंगे। इस तरह से एक की चेन नेक्स्ट में, एक उसमें हमें दो बार डबल क्रोशिया बनाने हैं इस तरह से। ये दो बार डबल क्रोशिया बनाया हमने और एक की चैन रखी है बीच में। इसी तरह से हम पूरी रो तैयार करेंगे। दूसरी रो हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम इसको यहाँ लॉक करेंगे। तो लॉक करने के लिए ये जो हमारी चैन बनी हुई है इसके हम ऊपर वाले पे स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह से और इसमें से निकाल देंगे। अब हम एक बार और करेंगे इस तरह से। तो ये जो हमारे ये चैन थी और ये डबल क्रोशिया है, इसके बीच में जो जाली आ रही है हम इसमें करेंगे, स्लिप स्टिच बनाएंगे इस तरह से और इसमें से निकाल देंगे। तो ये चैन हमारी पीछे रह जाएगी। अब हम यहाँ तीन की चैन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चैन बनाई हमने और इसमें दो बार जाली में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। जिसमें हमारी चैन बनी हुई है इसी में हमने दो बार डबल क्रोशिया किया है। अब हम एक की चैन बनाएंगे और इस इनमें नहीं करेंगे, इसको छोड़ेंगे और ये जो जाली हमारी दूसरी आ रही है इसमें हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। दो बन गए और ये तीसरा भी हम इसी में बनाएंगे इस तरह से। अब ये नेक्स्ट में बनाएंगे हम, इसमें इसमें नहीं कुछ बनाएंगे, इसमें बनाएंगे, एक की चैन बनाएंगे और तीन बार इसमें डबल क्रोशिया बनाएंगे जाली में। इसी तरह से हम पूरी रो तैयार करेंगे। कि हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम इसको यहाँ लॉक करेंगे। तो लॉक करने के लिए ये जो हमारी चैन जा रही है इसके ऊपर हम स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह से। फिर नेक्स्ट वाले में भी इसी तरह से लेंगे और अब हम इसमें बनाएंगे जाली जो फर्स्ट वाली है इसमें भी हम स्लिप स्टिच कर लेंगे इस तरह से। अब हम तीन की चैन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चैन बनाई, डबल क्रोशिया करेंगे इसमें इस तरह से। अभी हमें एक की चैन लेंगे हम और दो बार और इसी फर्स्ट वाले में ही डबल क्रोशिया बनाएंगे।
इस तरह से ये हमने चार बनाए, एक चैन है, तीन और डबल क्रोशिया करें और बीच में हमने एक की चैन ले ली है। अब एक की चैन बनाएंगे और नेक्स्ट वाले में चार बनाएंगे हम, एक, दो और एक की चैन और फिर दो, एक और ये दो। अब एक की चैन और नेक्स्ट वाली जाली में अब इन दोनों के बीच में एक की चैन और फिर दो बार इसी में इस तरह से हम चार चार बनाते जाएंगे और बीच में एक की चैन बनाते जाएंगे। इसी तरह से हमें पूरी रो कंप्लीट करनी है। अब ये रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम इसको यहाँ लॉक कर देंगे। तो ये जो हमारी चैन जा रही है इसमें हम ऊपर स्लिप स्टिच के साथ लॉक करेंगे। इसमें भी हम नेक्स्ट वाले में भी, अब इसमें भी हम एक स्लिप स्टिच बनाएंगे इस तरह से। और अब हम तीन की चेन बनाएंगे। ये जो चार है हमारे, इनके बीच में हमने बनाया है एक, दो, तीन, तीन की चेन बनाई है हमने और इसमें डबल क्रोशिया करेंगे इस तरह से। तो ये एक चेन का हो गया, एक ये हो गया, दो हो गए। अब हम एक की चेन बनाएंगे और ये जो जाली है हमारी फर्स्ट वाली, इसमें हम दो बनाएंगे, एक और ये दो। अब हम एक की चेन बनाएंगे और इन दो के दो, चारों के बीच में जो ये हमने जो पहले चेन बनाई है एक की, इसमें बनाएंगे हम दो बार डबल क्रोशिया करेंगे इसमें।
इस तरह से एक की चैन नेक्स्ट वाली जाली में, इस तरह से एक की चैन, इस तरह से हम दो दो इसमें करेंगे डबल क्रोशिया और दो बार इसमें बनाएंगे, चार के बीच में दो बार इसमें बनाएंगे और एक एक के बीच में चैन लेंगे। इस तरह से हम रो कंप्लीट करेंगे। रो हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम इसको यहाँ लॉक करते हैं। तो हर बार की तरह लॉक हम ये जो चेन जा रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम इसको यहाँ लॉक करेंगे। लॉक करने के लिए ये जो हमारी चेन दिख रही है इसमें हम स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह से। अब नेक्स्ट जो ये जाली है इसमें भी हम इसी तरह से करेंगे, बनाएंगे। अब हम तीन की चेन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चेन बनाई। अब इसमें हम डबल क्रोशिया करेंगे इस तरह से, एक बार और। ये हमारे चैन के समय तीन हो गए, एक दो तीन। अब एक की चैन बनाएंगे और फर्स्ट वाली जाली जो है इसमें बनाएंगे हम तीन, इसमें नहीं, इसमें डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक दो तीन, एक की चैन नेक्स्ट वाली जाली में एक दो और ये तीन, एक की चैन। इस तरह से हम पहले दो दो की रो थी, अब ये तीन तीन की रो है और बीच में एक जाली है। इसी तरह से बना के पूरी रो कंप्लीट करेंगे। सिक्स रो हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम इसको यहाँ इसे लॉक करेंगे। तो लॉक करने के लिए ये हमने जैसे इसमें एक की चैन बनाते आ रहे हैं हम, ऐसे यहाँ भी हमने एक की चैन बना ली है और इसे अब हम ये जो चैन जा रही है इसमें स्लिप स्टिच करते हैं। यहाँ से इस, इस तरह से निकाला, ये कर दिया। अब हम नेक्स्ट में भी स्लिप स्टिच करेंगे और इसमें भी। अब हम तीन की चेन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चेन बना के और दो बार डबल क्रोशिया करेंगे इसमें हम जाली में।
एक और ये दो, तो ये हमारे तीन हो गए। अब हम एक की चैन बनाएंगे और इसमें जाली में हम तीन डबल क्रोशिया करेंगे इस तरह से। एक बार और। अभी हमारे तीन डबल क्रोशिया हो गए। अब ये पहली रो भी हमारी तीन तीन की और इस रो को भी हम तीन तीन डबल क्रोशिया के साथ कंप्लीट करेंगे। रो हमारी कंप्लीट हो गई है, एक और दो हमने तीन तीन की बनाई है। अब हम चार की बनाएंगे। ये मैंने लॉक कर लिया है हर बार की तरह। अब हम तीन की चैन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चैन बना के और इसी में हम फर्स्ट वाले इसमें डबल क्रोशिया करेंगे चैन के साथ। अब ये चैन और एक डबल क्रोशिया, ये दो की दो काउंट करेंगे हम इसको, और एक की इसमें चैन बनाएंगे और फिर दो डबल क्रोशिया और इसी में बनाएंगे हम इस तरह से। अब ये चार हो गए, बीच में एक की चैन हो गई। अब हम फिर एक की चैन बनाएंगे और इसमें जाली में हम इसमें चार डबल क्रोशिया करेंगे और बीच में एक की चैन देंगे। तो इस तरह से दो, एक की चैन और फिर दो, इस तरह से चार बनाने हैं हमें एक जाली में। इस तरह से हमें पूरी रो तैयार करनी है। तो हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम इसको यहाँ से लॉक करेंगे। ये जो हमारी चैन दिख रही है हम इसी में स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह से। नेक्स्ट में भी इस तरह से और नेक्स्ट में भी और इस जाली में भी।
अब ये जो हमने यहाँ तक कर लिया है, जैसे अब हमारी चेन यहाँ आती है तो हम यहाँ से यहाँ आने के लिए पूरे में स्लिप स्टिच करते हैं। ये जो हमारी चेन आती है ये फिर हमें इसी में दिखाई नहीं पड़ती है इसमें अलग से। तो अब हम तीन की चेन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की हमने चेन बनाई और इसमें डबल क्रोशिया किया इस तरह से। अब ये दो हो गए हमारे, एक ये और एक ये। अब हम एक की चेन बनाएंगे इस तरह से, और ये जो चार बने हुए हैं इनमें जो बीच में हमने एक की चेन ली, इसमें हम दो बार डबल क्रोशिया करेंगे इस तरह से, एक बार और, और एक की चेन, और फिर इस जाली में बनाएंगे हम दो बार। जो हमने चेन के साथ एक डबल क्रोशिया किया है और फिर इसमें एक की चेन बनाई है, फिर दो डबल क्रोशिया किए हैं इन चार के बीच में, फिर एक की चेन बना के फिर दो डबल क्रोशिया किए हैं इस जाली में। इसी तरह से हमें ये पूरी रो तैयार करनी है। इस तरह से यहाँ से यहाँ जाना है। बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। मैंने आपको ये नाइन्थ रो बनाई थी, उस पर दो दो का बताया था। अब उसी पैटर्न से मैंने टेंथ रो भी कंप्लीट कर ली है। दो दो बनाई है, दो लाइन बनाई है दो दो की। तो अब इसमें मैंने ये लॉक कर लिया है हर बार की तरह। अब मैं आगे का बताती हूँ। इनकी चेन बनाते हैं, एक दो तीन, और इसके साथ ही हम डबल क्रोशिया बनाएंगे दो बार, एक दो, ये हमारे तीन बन गए। अब हम एक की चेन बनाएंगे और नेक्स्ट वाली जाली में डबल क्रोशिया बनाएंगे, तीन बार बनाएंगे, एक दो तीन। इस तरह से इस जाली में हम तीन तीन बार क्रोशिया बनाएंगे, तीन तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे और बीच में एक की जाली रखेंगे। इसी तरह से हमें ये पूरी रो कंप्लीट करनी है। हमारी बनके कंप्लीट हो गई है। मैंने आपको ये ग्यारहवीं रो बताई थी, तीन तीन डबल क्रोशिया, उसी पैटर्न के साथ मैंने बारहवीं रो भी कंप्लीट कर ली है। तो अब हम इसको लॉक करते हैं।
लॉक करने के लिए हर बार की तरह वही पैटर्न से लॉक करना है हमें। ये जो चैन है हमारी, इसमें हमें यहाँ ऊपर से स्लिप स्टिच करना है इस तरह से। नेक्स्ट में भी स्लिप स्टिच करना है और इस जाली में भी इस तरह से। अब हम इस जाली में आ गए। हर बार तीन की बना रहे थे, अब हम पांच की बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये हमने पांच की चैन बनाई है और हम इस जाली में फर्स्ट वाली में सिंगल क्रोशिया करेंगे इस तरह से। फिर हम पांच की चैन बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और फिर हम इसमें नेक्स्ट वाली जाली में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। इसी तरह से हम पांच पांच की चैन लेके और सारी इसमें सिंगल क्रोशिया करके सारी रो को कंप्लीट कर देंगे। वाली रो हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम यहाँ इसको लॉक कर देंगे। लॉक करने के बाद हम तीन की चैन बनाएंगे। एक, दो, तीन और डबल क्रोशिया करेंगे फर्स्ट वाली इसमें जाली में। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। ये हमें आठ आठ बार डबल क्रोशिया करना है इसमें और हम इसमें सिंगल क्रोशिया करेंगे इस तरह से और नेक्स्ट वाले में इसमें फिर डबल क्रोशिया करना है हमें। इस तरह से इसमें भी आठ डबल क्रोशिया बनाने हैं। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। और ये नेक्स्ट वाली जाली में सिंगल क्रोशिया करेंगे और फिर इससे नेक्स्ट वाली में फिर आठ डबल क्रोशिया करेंगे। इस तरह से हमें ये पूरी रो कंप्लीट करनी है। एक चैन में आठ आठ बार डबल क्रोशिया और दूसरी में सिंगल क्रोशिया और फिर नेक्स्ट वाली में आठ क्रोशिया। इस तरह से ये पूरी रो कंप्लीट करनी है।
ये रो बन के हमारी तैयार हो गई है और बहुत ही सुंदर और प्यारा thalposh लग रहा है। उम्मीद करती हूँ कि मेरे समझाने का तरीका आपकी समझ में आ गया होगा। ऐसी और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर लाइक ज़रूर करें। Thank you.